हेलो, हैपी कृष्णी जन्मास्टमी टु आल आप मैं लवली फ्रेंड्स और मैं आल स्टुडेंट्स आई होप आप लोग बहुत अच्छे हैं, जन्मास्टमी बहुत अच्छे से इंजोया करने वाले हैं चलिए थोड़ी स्टडी भी कर लेते हैं, ठीक है, आज की जो क्लास है बच्चों, आज की क्लास है, क्लास एट का साइन्स का लेक्चर है ये, ठीक है फर्स चैप्टर हम पढ़ रहे हैं, क्रॉप प्रोडक्शन और मैनेजमेंट, ठीक है इसके पहले दो-तिन लेक्चर मैं अल्रडी वीडियो अप्लोड कर चुके हूँ, आप लोग प्लेलिस्ट में जाके क्लास एट के सेक्शन में आप लोग उसे देख लीजिएगा, ठीक है जिससे के आप आगे इस लेक्चर से कनेक्ट हो पाएंगे, अगर आपको प्रिवियस क्या पढ़ा हमने वो आपको पता ही नहीं होगा, तो फिर आप इससे कनेक्ट नहीं हो पाएंगे, आधा-धूरा नॉलेज होगा आपको, ठीक है तो चलिए स्टार्ट करते हैं, आज का लेक्चर, क्रॉप प्रोडक्शन और मेनेजमेंट, प्रिवियस लेक्चर में हमने सेलेक्शन आप सीट पढ़ा था, टेडिशनल टूल, सीट, ड्रिल, ये सब हमने पढ़ लिया था, ठीक है आज जो हम पढ़ेंगे, आज हम पढ़ेंगे अडिंग मेनियोर एंड फर्टिलाइजर, मेनियोर का मतलब क्या होता है फ्रेंड्स, मेनियोर का मतलब होता है जैविख खाद और फर्टिलाइजर का मतलब होता है रसाइनिक खाद, ठीक है इन दोनों के बारे में हम detail में discussion करेंगे manure and fertilizers are the substance added in the soil to supply additional nutrients for the healthy growth of plants ये आपका जो जैविक खाद है और जो रशाइनिक खाद है ये एक substance है जो कि मिट्टी में मिलाया जाता है मिट्टी में nutrients की मात्रा यानि मिट्टी में पोसक ततों को बढ़ाने के लिए जैविक खाद और अशाइनिक खाद को मिलाया जाता है जिससे पौधों की ग्रोथ अच्छी हो healthy plants हो ठीक है आगे देखते हैं The minerals nutrients are supplied to the crop plant which are vital for their growth The minerals nutrients are supplied to the crop जो nutrients, मिनेरल प्राप्त की मिट्टी में प्राप्त होता है was crops के लिए बहुत ज़्यादा crop की growth की लिए बहुत ज्यादा important होता है यानि जो nutrients खाद से मिट्टी पौधों को मिलता है मिट्टी में nutrients की मात्रा जित्ती जादा होगी जितनी आच्छी होगी Farmers grow one crop after the other किसान एक क्रॉप के बाद दूसरी क्रॉप एक ही खेत में उगाते हैं ठीक है Due to this field is never left uncultivated or follow इस process में क्या होता है जो खेत होता है वो कभी uncultivated नहीं होता है यानि उसमें हमेशा कोई न कोई फसल उगाई जाती रहती है हमेशा वो cultivated रहता है ठीक है The soil become nutrients deficient due to continuous crop cultivation मिट्टी में nutrients की मात्रा कम हो जाती कम होने लगती है अगर हम लगातार cultivation करते हैं लगातार खेती करते हैं ठीक है एक ही field में अगर हम लगातार cultivation कर रहें लगातार खेती हो रही है तो मिट्टी में nutrients यानि पोसकत्त्तो की मात्रा कम हो जाती है ठीक है इसलिए मिट्टी में इस पोसकतात्यों के मात्रा को फिर से रिफिल करने के लिए यानि फिर से और निट्रिशन एड़ करने के लिए हम खाद खेत में एड़ करते हैं ठीक है Farmers and the processes terms and manuring किसान खेत में manure and fertilizers add करते हैं जिसे हम यह जो process होता है इसे हम कहते हैं manuring Growth of weak plants is the result of improper and insufficient manuring जो plants weak होता है growth अच्छी नहीं होती है उसका reason क्या होता है उसमें insufficient यानि अप्रयाप्त मात्रा में improper खाद डाली गई है मतलब उसमें proper manuring नहीं हुई है proper उसमें खाद बगर नहीं डाली गई है फिल्ड में इसलिए वहाँ जो plants जो ऊग रहा है वो बहुत ही weak है ठीक है उसमें growth अच्छी नहीं है manure क्या है एक organic substance है ठीक है जो किस से manure यानि organic खाद की बात हो रही है यहाँ पर manure यानि organic अगर मैं fertilizer बोलू यानि की रसाइनिक खाद ठीक है आपका जो manure है यह क्या है एक organic substance है यानि एक जैविक पदार्थ है जो कि decomposition से प्राप्त होता है कि इसके plant और animal जो decaying matter होता है उससे बनता है manure यानि जो खराब जो सड़ जाता है खराब हो जाता है ठीक है वो matter जो होता है वो जो substance होता है वही क्या होता है manure होता है ठीक है farmer dump dead plants and animal in pits at open places and allow it to decompose farmer यानि किसान क्या करते है जो dead plant होता है dead animal होते है उन्हें एक किसी field में एक गड़े में ऐसे डाल देते है और उसे decompose होने देते है ठीक है यानि उसमें उसे सडने देते है the action of few microorganism adds in the decomposition और ये जिस pits यानि के मतलब क्या होता है गड़े में डाल दिया इन्होंने dead plant dead animals ठीक है आप लोगोंने देखा होगा गाई का गोबर वगर एक गड़े में लोग फिकते रहते है ठीक है तो उसमें कई सारी चीज़े खरा साड़े गले पौधे कुछ भी हो सबकुछ हो डाल देते हैं जिसे वहाँ पर decompose हो और decompose होने में जो उसका help करता है वो है सुछमजिव जो microorganism होते हैं वो help करते हैं decompose होने में ठीक है used as organic manure और जब यह decompose complete हो जाता है तो इसे ही हम organic manure के रूप में use करते हैं ठीक है यानि जैवी खात के रूप में फिल्ड में use करते हैं फिल्ड यानि खेत में use करते हैं ठीक है class 6 में हमने केच्विए ऐसे करते हैं केच्विए में बहुत उबजाव करते हैं किसान का Cor .21 में परेंद गेच्विए को किसान का उप सुना वाँगा होसा थीक है तो प्रीजिय लेक्षर अप लोगों ने इसके बारे में जाना है और आप अप देख रहे हैं manure and fertilizer ठीक है इसे कैसे प्रभावित हो रहे हैं वो हम इस activity यानि इस practical के द्वारा समझेंगे और ये practical आप लोग घर पे करेंगे ठीक है ये practical आप लोग करिएगा फिर मुझे comment box में बताईएगा कि क्या difference है अगर हम proper मात्रा में manure डालते हैं field में और अगर नहीं डालते हैं तो क्या फर्क प लेना है और उसे अंकुरित कर लेना है ठीक है क्या करना है आप लोगों को कुछ चने की चने को चना ले लेना है आपको या मूंग ले लेना है ठीक है उसका बीज उसे आपको अंकुरित करना है ठीक है आप चना भीगोते हैं भीगो के रख देते हैं फिर उसे में से पानी जिसमें सेम अंकूर है उसे आपको लोगकों ले लेना है, ठीक है? equal size वाले, अलग- Alert size के नहीं, तब ही आप ये practical प्रॉपर कर सकेंगे आप उसके बाद आपको क्या लेना है? 3 empty class लेना है, खाली class लेना है, कोई container लेना है तीन होना चाहिए, उस पे आपको name, एक label लगा देना है, एक पे A लिखær देना है, B लिख देना है, C है, सी या, आप 1, 2, 3 कुछ भी कर सकते है, ठीक है, आपको तीनों को अलग-अलग उस पे कुछ टैग लगा देना है, जिससे आपको समझ में है, ये कौन सा है, कंटेनर ये कौन सा है, ये कौन सा है, ठीक है, अब उसके बाद क्या करना है, उसमें little quantity of soil mixed with little cow dung menu, आपको glass A में क्या करना है, थोड़ा मिट्टी लेना है, और उसमे गोबर की खाद, यानि थोड़ी से जैविक खाद उसमें आपको mix करनी है, और उसे glass A में डाल देना है, ठीक है, अब उसके बाद क्या करना है, put the same quantity of soil mixed with little urea in glass B, glass B में भी आपको उतनी ही मिट्टी लेनी है, और उसमें जैसे आपने जितनी मातरा में गोबर की खाद लिया ठीक है, अब glass C में क्या करना है, आपको glass C में मिट्टी की quantity जो होगी, उतनी ही होगी लेकिन उसमें आपको कोई भी खाद नहीं डालनी है, जाए वो जैविक और चाय रसायनिक आपको कोई खाद नहीं डालनी है, ग्लास C में मिट्टी डाल देना है उतनी ही quantity में जितना आ Now, plant the seedling in them. अब उसमें आपको यह जो अंकूरित आपने बीस लिया हो ए ना, उसको उसमें आपको लगा देना है, ठीक है? A, B, C में, तीनो में आपको A लगा देना है, ठीक है? अब उसके बाद आपको equal amount में मतलब same मात्रा में आपको पानी डाल देना है तीनों glass में आप कभी भी कोई पौधा लगाते हैं उसमें आप पानी डालते हैं उसी तरीके से आपको इसमें क्या करना है पानी देखें यहाँ पे A, B, C पानी डाल गया है तो आप लोगों को भी यही करना है और उसके बाद उसे एक safe place पे रख देना है तीनों glass को ठीके और आपको उसमें पानी regular देते रहना है ऐसा नहीं कि आज आपने पानी डाल दे फिर उसके बाद आप उसमें कुछ नहीं करना है उसमें आप पानी थोड़ा थोड़ा डालते रहेंगे daily ठीके अब उसके बाद आपको देखना है 7 या 10 days के बाद कि इसमें growth कैसा हो रहा है यानि तीनों जो glass है उसमें जो पौदे हैं वो same size में grow कर रहे हैं या कुछ difference है उसमें ठीके यह आप लोगों को observe करना है और उसके बाद मुझे comment box में बताना है कि आप लोगों ने क्या फर्क देखा तीनों glass के पौदो में क्या फर्क था ठीक है तो आपका practical complete हुआ चलिए अब आगे देखते है यहां पर question है क्या आपका सभी जो glasses है उसमें plant क्या equal size में grow कर रहे हैं यह question है इसका answer आप लोगों को देना है ठीक है इन विच ग्लास दा प्लांट सोस बेटर ग्रोथ और आपको यह भी बताना है कि किस glass में plant बहुत अच्छा ग्रोथ कर रहा है ठीक है विच ग्लास सोस दा फास्ट ग्रोथ और यह भी आपको बताना है question third भी आपको answer करना है कि किस glass का जो प्लांट है वो जल्दी ग्रोथ कर गया ठीक है क्या क्या बताना है आपको पहले आपको यह observe करना है कि तीनों ग्लास में plant क्या ग्रोथ कर रहा है उसकी जो size है सेम है और दूसरा answer आपको करना है कि किस में ज़्यादा अच्छा ग्रोथ हो है किस glass में और third answer आप लोग को करना है कि किस में जल्दी पौधा ग्रोथ कर रहा है ठीक है यह practical आपको करना है और फिर मुझे comment box में बताना है the chemical which are reaching specific nutrients are called fertilizer जिसमें ज़्यादा बातरा में chemical होता है ठीक है उसे हम कहते हैं fertilizer रसायनिक खाद ठीक है what is difference between manure and fertilizer क्या difference है जैविक खाद और रसायनिक खाद में आए देखते हैं क्या difference है सबसे पहले जानते हैं fertilizer के बारे में रसायनिक खाद के बारे में ठीक है यह कहां produce होता है, factories में, जो आपके fertilizer होती है, जो रसाइनी खाद है, यह आपको factory में बनाई जाती है, ठीक है, इस example है, urea, ammonium, sulfate, super sulfate, potass, NPK, यानि nitrogen, phosphorus, potassium, ठीक है, यह कुछ example है, fertilizer के, यानि रसाइनी खाद के यह कुछ example है, ठीक है, आगे देखते हैं, The addition of fertilizer in the crop field help the farmer to obtain better yield of crops like wheat, paddy and maize, आपका जो fertilizer है, जो खेत में use होता है, वो crop को अच्छा grow करने में मदद करता है, जिससे जो फसल होती है, बहुत ही उपचाओ होती है, ठीक है, farmer के help होता है, fertilizer से crop अच्छे मातरा में, उसके जो उपच होती है crop के बहुत ही अच्छे मातरा में होती है, ठीक है, गेहू हो गया, आपका धान हो गया, wheat, paddy, धान हो गया, मेज यानि मक्का हो गया, ठीक है, यह example है, बट लेकिन जो soil fertility है, वो weak होती है, decreased in fertilizer, used in excessive quantity, अगर हम fertilizer का use बहुत जादा मातरा में कर देंगे, तो जो मिट्टी के fertility है, मिट्टी के जो उपचाओ छमता है, वो कम हो जाती है, ठीक है, इसलिए रसाइनिक खाद का उपयूग बहुत जादा मातरा में नहीं करना चाहिए, लिमिटेट करना चाहिए, ठीक है, अगर हम जब खाद डालते हैं, फिर पानी भी डालते हैं, ठीक है, तो इससे वाटर पोलुशन भी होता है, एर पोलुशन भी होता है, दोनों समझ लेजिए, इस प्रकार, thus to maintain the soil fertility, fertilizer should be replaced with organic manure, और the field must be left uncultivated in between sowing of two crop seeds, इस प्रकार, soil की जो fertility है, उसे maintain करने के लिए क्या करना चाहिए, fertilizer को replace कर देना चाहिए, organic manure से, यानि all time सिर्फ रसायनी खाद नहीं डालना चाहिए, अगर एक बार हमने रसायनी खाद डाल दिया, तो फिर next बसल में हमें organic manure का use करना चाहिए, जिस से, या फिर क्या करना चाहिए, uncultivated, यानि उस field में खेती ही नहीं करना चाहिए, उसे cuisine ऐस से ही छोड़ देना चाहिए, ठीक है, दो crops के बीच में थोड़ा space देना चाहिए, continuous एक के बाद एक crop अगर हम एक ही फिल्ड में उगाएंगे, तो soil की fertility है, यानि मिट्टी की चूप चाओ चमता है, वो कम हो जाएगे, धीरे-धीरे खतम होने लगेगे, ठीक है, आगे देख खाद है, इसका क्या profit है, यह क्या करती है, मिट्टी के texture को अच्छा करता है, आपका जो organic manure है, मिट्टी के texture को अच्छा करता है, और मिट्टी की जो पानी की चमता, जो capacity होती है, उसे भी बढ़ाता है, ठीक है, जो manure है, वो soil मे, soil texture को भी बढ़ाता है, और मिट्टी की पान को रोकने की जो छमता होती है उसमें भी वृद्धी करता है ठीक है और क्या करता है मिट्टी में जो न्यूट्रीशन्स की मातरा है उसे भी बढ़ाता है ठीक है मिट्टी में न्यूट्रीशन्स की मातरा को भी बढ़ाता है ठीक है कौन बढ़ाता है और अरगेनिक में नियोर इस बात का आप लोग ध्यान रखिएगा चलिए आज के लिए बस इतना है thank you so much for listening me और अगर आप लोगों ने previous lecture नहीं देखा है तो उसे जरूर जाके देख लीजिएगा अगर आप लोगों लेक्चर पसंद आता है तो चैनल को subscribe करना मत भूलिएगा ठीक है और आप लोग चैनल पे लगातार विजिट करते रही है आपका स्लेवर्स पूरा complete होगा my dear students आप लोगों को बिल्कुल परिशान होने की जरूरत नहीं है ठीक है ये next में हम पढ़ेंगे crop rotation ठीक है अभी आप लोग इसको ध्यान से एक दो बार वीडियो आप देख लेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा कि fertilizer और organic manure में क्या difference है ठीक है thank you so much for listening me be happy, stay healthy happy krishnijanmas to me bye bye